नमस्कार, इन खबर में आप सभी का स्वागत है। पंजाब में पठानकोट जिले की भोआ विधानसभा सीट से आम आदमी पार्टी के विधायक बने Lal Chand Kataruchak भी भगवंत मान की सरकार में मंत्री बन गए हैं। वह कांग्रेस के जोगिंदर पाल को दो हज़ार चार वोट से हराकर विधानसभा पहुंचे। कटारूचक्क शुरू से राजनीति में एक्टिव रहे। उन्होंने अपना अधिकतर समय रिवोल्यूशनरी मार्क्सिस्ट ऑफ इंडिया पार्टी की सेवा में निकाला। Lal Chand Kataruchak साधारण जीवन जीने वाले व्यक्ति हैं। यही कारण है कि उन्हें जब आम आदमी पार्टी का साथ मिला तो जीत गए। Lal Chand Kataruchak दसवीं पास हैं। रिवोल्यूशनरी मार्क्सिस्ट ऑफ इंडिया के साथ जुड़कर वह लोगों के बीच एक्टिव रहे। सैंतालीस साल के लालचंद ने जब आप ज्वाइन की तो पार्टी ने उन्हें अपने एससी विंग का प्रधान बना दिया। उनकी तरफ से फाइल किए गए एफिडेविट के अनुसार लालचंद की कुल अचल संपत्ति सिर्फ 6 लाख रुपए की है। लालचंद दो हज़ार सत्रह की विधानसभा चुनाव में पठानकोट जिले की भोआ सीट से रिवॉल्यूशनरी मार्क्सिस्ट ऑफ इंडिया के टिकट पर चुनाव मैदान में उतरे और अपनी इमेज के दम पर तेरह हजार तीन सौ तिरपन वोट हासिल करने में कामयाब रहे। बीते पाँच साल से वह आम आदमी पार्टी से जुड़े हुए थे और अपने हलके में काम कर रहे थे। दो हज़ार बाईस के चुनाव में आम आदमी पार्टी ने उन्हें भोआ सीट से टिकट दिया। इस चुनाव में कटारूचक्क को पचास हजार तीन सौ उनतालीस वोट मिले, जबकि कांग्रेस जोगिंदर पाल को उनतालीस हजार एक सौ पैंतीस वोट मिले। इस तरह लालचंद चुनाव में बारह सौ चार वोटों से विजय रहे। तो ऐसी ही खबरों पर रहेगी हमारी नजर। आप देखते रहिए InKhabar.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।